नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है खबर का। आपको बता दें कि उमेश पाल मर्डर केस में फरार चल रहे अतीक के बेटे असद का यूपी एस टी एफ ने एनकाउंटर कर दिया है। इस एनकाउंटर में असद के अलावा शूटर गुलाम भी ढेर हो गया है, जिसके बाद धूमनगंज थाने में कल देर रात तक अतीक और ashraf से अलग अलग पूछताछ होती रही। बता दें कि डी सी पी और उमेश पाल हत्या केस के जांच अधिकारी भी इस पूछताछ में शामिल रहे। पूछताछ के बाद दोनों को थाने के लॉकअप में बंद कर दिया गया। वहीं प्रयागराज पुलिस आज अतीक और ashraf दोनों से पूछताछ करेगी। उमेश पाल मर्डर केस में पुलिस ने सवालों की लंबी फेहरिस्त तैयार की है। आपको बता दें कि धूमनगंज वो थाना है जहां atiqahmed पर हत्या का केस उमेश पाल के परिजनों ने दर्ज कराया है। ज्यादा जानकारी के लिए इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता पवन पटेल जुड़ेंगे। पवन, देखिए, कल अतीक और ashraf से पूछताछ की गई है, क्या कुछ अधिक जानकारी सामने आ रही है पूछताछ में?
नंदनी, कल कल जब दोपहर में atiqahmed और ashraf को कोर्ट में पेश किया गया और इन दोनों को रिमांड पर लेने की अर्जी पेश अर्जी दाखिल की गई थी, तो कोर्ट द्वारा इनकी अर्जी को, पुलिस की अर्जी को मंजूर कर लिया गया और चार दिन के लिए अतीक और ashraf को पुलिस कस्टडी में रखने का जो है वो आदेश मिल गया है। तो ऐसे में कल का जो दिन था वो बहुत बड़ा दिन था, क्योंकि कल जब अतीक और ashraf को कोर्ट में पेश किया गया था उसी दौरान उमेश पाल हत्याकांड के मुख्य आरोपी atiqahmed के बेटे असद तथा शूटर गुलाम को पुलिस ने झांसी में मुठभेड़ में मार गिराया। तो ऐसे में कल का जो दिन था वो उमेश पाल हत्याकांड के मामले को लेकर सबसे बड़ा दिन कहा जा सकता है। हालांकि अब इस पूरे घटना की अगर बात की जाए तो आज आज से अतीक और ashraf की जो कस्टडी रिमांड है वो शुरू होगी। तो ऐसे में पुलिस द्वारा अतीक और ashraf को धूमनगंज थाने में रखा गया और वहां पर उनसे पूछताछ की जा रही है। और कहा तो यह भी जा रहा है कि अतीक का पाकिस्तान से कनेक्शन की बातें सामने आ रही है। तो ऐसे में ये सबसे बड़ा जो है अहम हो जाएगा कि आखिर atiqahmed को पाकिस्तान से हथियार तथा अन्य चीजें किस तरीके से मुहैया होती थी, ये पुलिस की जांच में जो सबसे बड़ा पहलू है वो सामने आएगा। तो ऐसे में पुलिस के पास जो है तमाम चेहरों के नाम भी सामने आएंगे जो इस हत्याकांड में कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से शामिल थे। तो निश्चित रूप से जो पुलिस की चार दिनों की रिमांड है वो कहीं ना कहीं उमेश पाल हत्याकांड में जुड़े और भी जो अपराधी हैं और भी जो इसके साथी रहे हैं उनके लिए कहीं ना कहीं पुलिस के हाथ एक बड़े सबूत लगने की संभावना वो जताई जा रही है। अब आज से जब चार दिनों तक पुलिस और ashraf अतीक और ashraf से अलग अलग स्थानों पर अलग अलग तरीकों से पूछताछ करेगी तो उमेश पाल हत्याकांड को लेकर पर करीब पैंतालीस दिन बाद पुलिस के हाथ कई अहम राज लगने वाले हैं, क्योंकि पुलिस की टीमें लगातार इन आरोपियों की तलाश में प्रयागराज सहित तमाम अन्य शहरों में दबिश देती रही, तलाश करती रही। और कल जब अतीक के अतीक के बेटे असद और गुलाम शूटर को जब वहां पर मुठभेड़ में मार दिया गया तो ऐसे में एक बहुत बड़ी उपलब्धि कही जाएगी पुलिस के लिए। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी बात अभी तक सामने आई है, कहा यह भी जा रहा है कि अतीक को अपने बेटे के जनाजे में शामिल होने की अनुमति नहीं मिली है। तो अब आप सोचिए कि इतने बड़े अपराधी का जो इतना वर्चस्व रहा हो, आज वो अपने बेटे के अंतिम संस्कार में भी शामिल नहीं हो सकता। कहा तो यह भी जा रहा है कि असद के नाना और उसके मौसा उसके शव को लेने के लिए बीते रात को ही झांसी पहुंचे हैं और आज जब असद का शव प्रयागराज लाया जाएगा तो उसके जनाजे में कौन शामिल होंगे, उसके परिजन उसके परिजन या उसके परिवार के लोग, ये देखने वाली बात होगी कि आखिर एक तरफ जब बिल्कुल
जी विवेक, देखिए, माफ कीजिएगा पवन, देखिए जिस तरीके से लगातार ये असद के एनकाउंटर के बाद ये कहा जा रहा है कि शव को उसके मौसा और नाना लेने पहुंचे थे, वहीं सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या शाइस्ता परवीन अपने आप को सरेंडर करेंगी?
जी बिल्कुल, देखिए अगर इसकी आधिकारिक बात करें तो अभी तक आधिकारिक रूप से ये सामने नहीं आया है कि आखिर शाइस्ता परवीन है कहाँ, वो पुलिस की गिरफ्त में है या नहीं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि चूंकि शाइस्ता परवीन का सबसे अच्छा बेटा माना जाता था असद और atiqahmed उसको शेर कह के पूरा करते थे, तो ये अतीक का शेर इनकाउंटर में जब ढेर हो गया है तो कहा कयास लगाए जा रहे हैं कि शाइस्ता परवीन हो सकता है क्योंकि उनको अपने बेटे के अंतिम संस्कार में और जनाजे में शामिल होने का शायद मौका मिल सके। हालांकि सिर्फ कयास लगाए जा रहे हैं, इसकी आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं हो पाई है कि शाइस्ता परवीन सरेंडर करेंगी कि नहीं, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं परवीन सरेंडर कर सकती है, क्योंकि शाइस्ता परवीन का बेटा असद कल जब मुठभेड़ में मारा गया है, आज उसके जनाजे में कौन शामिल होंगे ये सबसे महत्वपूर्ण होगा। इसलिए कयास लगाया जा रहा है कि शाइस्ता परवीन हो सकता है सरेंडर कर दे, क्योंकि शाइस्ता परवीन उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी बनाई गई हैं और इनके ऊपर पुलिस द्वारा पचास हजार रुपए का इनाम भी घोषित किया गया है। तो ऐसे में इनका सरेंडर करना सबसे दिलचस्प माना जाएगा, क्योंकि अब घटना के करीब पैंतालीस दिन बाद पुलिस लगातार शाइस्ता परवीन की खोज में जुटी हुई है और शाइस्ता परवीन का कहीं भी कोई सुराग नहीं मिल पाया है। अब किस तरीके से शाइस्ता परवीन सरेंडर कर सकती है या नहीं करेंगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अब जिस तरीके से पुलिस की टीमें लगातार इस घटना को लेकर खुलासा करने में लगी हुई है, तो निश्चित रूप में निश्चित रूप से जो बीते कल से जो तस्वीर हम सब ने देखी है वो कहीं ना कहीं उमेश पाल हत्याकांड के खुलासे की ओर इशारा करती हुई नजर आ रही है। क्योंकि इसमें यह भी देखा जा रहा है कि कल जब झांसी में उत्तर प्रदेश एस टी एफ द्वारा असद तथा मोहम्मद शूटर को जिस तरीके से इनकाउंटर में ढेर कर दिया, तो एक तरफ जब ये बात सामने आई कि असद के शव को उसके नाना और उसके मौसा लेने जाएंगे, लेकिन वहीं जो दूसरा शूटर था गुलाम, उसके परिजनों ने काफी घटना के काफी दिन बाद जब इसका नाम सामने आया था तभी ने इस बात से इनकार कर दिया था कि अगर पुलिस इस तरह की कोई कार्रवाई करती है तो परिजन उनके शव को नहीं रिसीव करेंगे या नहीं लेंगे। ये बड़ी बात है। अब इतने बड़े घटना का आरोपी बनाया गया है गुलाम, तो उसके घर पर पहले ही बुलडोजर से कार्रवाई की गई थी, उसी दौरान उसके भाई ने उसके शव को लेने से इनकार कर दिया गया। तो महत्वपूर्ण है कि किस तरीके से इतने बड़े घटना के जो आरोपी हैं उनको पुलिस किस तरीके से कार्रवाई कर रही है, किस तरीके से उनका इनकाउंटर हुआ, किस तरीके से जो पुलिस की पूछताछ है वो सामने आ रही है। तो निश्चित रूप से आज से जब atiqahmed और ashraf को पुलिस कस्टडी रिमांड में लेकर पूछताछ करेगी और किस तरीके से उसके पास इस घटना का षड्यंत्र रचने का, किस तरीके से उसने पूरा षड्यंत्र रचा था, किस तरीके से उसके पास हथियारों की सप्लाई होती थी, चाहे वो पाकिस्तानी कनेक्शन की बात सामने हो, चाहे I S I से तार जुड़ने की बात सामने हो, चाहे वो प्रयागराज के तमाम बड़े चेहरे हों जो अभी तक गुप्त हैं, जिनको सफेद पोश कहा जा सकता है, क्योंकि पुलिस के पास करीब दो सौ ऐसे सवाल हैं जो उमेश पाल हत्याकांड से जुड़े और सबसे अहम सवाल है। तो ऐसे में पुलिस किस तरीके से पूछताछ करेगी और किस तरीके से अतीक और ashraf के जवाब होंगे। हालांकि कहा यह भी जा रहा है कि अतीक और ashraf से जब पूछताछ होगी तो उनके पूछताछ की जो बातें हैं वो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी, ताकि और अतीक और ashraf ने क्या बातें कही हैं, क्या बयान दिया है, पुलिस उसका मिलान करेगी कि इसमें किसी तरह का कोई भिन्नता ना हो, कोई अलगाव ना हो, ताकि इस पूरे घटना का खुलासा करने में पुलिस को आसानी हो। तो निश्चित रूप से उमेश पाल हत्याकांड मामले को लेकर पुलिस की जो कार्रवाई है वो जमीनी स्तर पर दिखना शुरू हो गई है और कयास लगाया जा रहा है, लोगों ने उम्मीद जताई है और मृतक उमेश पाल के परिजनों ने भी इसकी उम्मीद जताई है कि जल्दी उसके परिवार को न्याय मिलने वाला है, क्योंकि जब बीते कल जब पुलिस द्वारा अरशद और मोहम्मद शूटर शूटर को जब पुलिस द्वारा इनकाउंटर में ढेर कर दिया गया तो उसी दौरान मृतक उमेश पाल की पत्नी जया पाल ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आभार जताया है।
जी पवन।
उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि मुख्यमंत्री ने पिता का फर्ज निभाया है, एक बेटी की मांग उजाड़ने वाले अपराधियों को मौत की सजा मिली है। तो निश्चित रूप से आने वाली जो तस्वीरें हैं वो कहीं न कहीं उमेश पाल के परिजनों के लिए और मृतक उमेश पाल की आत्मा के शांति के लिए निश्चित रूप से महत्वपूर्ण होंगी।
पवन
जी
पवन देखिए, जिस तरीके से मुख्य आरोपी जैसे जैसे सामने आ रहे हैं, ये कनेक्शन बढ़ता ही जा रहा है। अब इस कनेक्शन में देखिए अबू सलीम का नाम भी सामने आ रहा है। कहा जा रहा है कि उन्हें उन्हें असद और गुलाम को जो है पनाह, उनके गिरोह ने उनको पनाह दिया था।
जी बिल्कुल। देखिए, अभी मैंने कहा नंदिनी कि यह सबसे महत्वपूर्ण है कि जब चार दिन तक पुलिस अतीक और ashraf को अपने कस्टडी में रखेगी और पूछताछ करेगी, क्योंकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया है कि पुलिस के पास दो सौ से ज्यादा सवालों की एक लंबी लिस्ट है। वो जो लिस्ट है, इस लिस्ट में वो सफेद सफेद पोश जो है उनके नाम है, इनके मददगार हैं उनके नाम है, atiqahmed के जो करीबी हैं उनके नाम है। atiqahmed को कौन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हथियार तथा आर्थिक रूप से मदद करता था उसके नाम है। और तमाम ऐसे जो नाम है वो जब सामने आएंगे तो निश्चित रूप से बड़ा खुलासा होगा। और आने वाली जब सत्रह तारीख को पुलिस फिर से अतीक और ashraf को कोर्ट में पेश करेगी और किस तरीके से पूछताछ की गई है, क्या बातें सामने आई है, यह सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। क्योंकि उमेश पाल हत्याकांड को लेकर उत्तर प्रदेश एस टी एफ, प्रयागराज पुलिस सहित पुलिस की तमाम टीमें इस पूरे घटना को खुलासा करने में लगी हुई हैं। तो निश्चित रूप से जो भी नाम सामने आएंगे वो चौंकाने वाले हो सकते हैं, क्योंकि इस घटना में तमाम ऐसे बड़े चेहरे भी शामिल हैं जो अभी तक इस घटना में अभी तक उनके नाम सामने नहीं आए हैं। अब जब पुलिस ने अतीक और ashraf को रिमांड पर ले लिया है और कड़ाई से पूछताछ करेगी तो निश्चित रूप से वो भी नाम सामने आ रहे हैं जो अभी तक गुमनामी में रह रहे थे और इतने बड़े हत्याकांड में कहीं न कहीं आ, किसी न किसी रूप से शामिल थे। तो निश्चित रूप से पुलिस की जो कार्रवाई है और पुलिस की जो पूछताछ है वो आने वाले दिनों में महत्वपूर्ण साबित होगी और देखने वाली बात होगी कि पुलिस किस तरीके से अतीक और ashraf से पूछताछ करेगी और किस तरीके के राज उगलवाएगी। क्योंकि जब अतीक को बीते कल कोर्ट में पेश किया गया था तो पुलिस ने साफ तौर पर कहा था कि हम इस घटना को लेकर तमाम ऐसे सवाल हैं जो atiqahmed से करेंगे। इसी बात को लेकर कोर्ट ने atiqahmed को रिमांड पर लेने की अर्जी मंजूर की थी। तो आने वाले दिनों में किस तरह की पुलिस की पूछताछ होगी, क्या कार्रवाई होगी, वो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण होगा। जी नंदिनी।
जी पवन, क्या लगता है अब आगे की यूपी एस टी एफ की क्या कुछ प्रक्रिया रह सकती है, क्योंकि अब इसमें जो है पाकिस्तान का भी कनेक्शन सामने आया है, वहां से हथ, विदेशी हथियार का सामने आया है।
जी बिल्कुल नंदिनी, जब बीते कल बीते कल जब असद को और शूटर गुलाम को जब इनकाउंटर में ढेर किया गया तो वहां पर उनके पास विदेशी हथियार मिले हैं। तो ये बड़ा सवाल है कि आखिर इनके पास से ये जो विदेशी हथियार है वो आते कहाँ हैं। जब पुलिस ने जांच पड़ताल की और पुलिस की जो अभी तक की जांच पड़ताल सामने आई है तो उसमें यह भी मिला है कि atiqahmed का पाकिस्तान से गहरा कनेक्शन है, I S I से atiqahmed के तार जुड़े हैं और atiqahmed को पाकिस्तान से ही विदेशी हथियार मुहैया होते तो किस तरीके से आते थे, किस तरीके से बॉर्डर को पार करते थे, किस तरीके से पुलिस क्या उसमें बड़े अधिकारियों के नाम है, वो भी देखने वाली बात होगी कि आखिर दूसरे देश से इस तरीके से हथियारों की सप्लाई होना, प्रयागराज जैसे शहर में आना और इतनी तमाम तरह की जो जांच पड़ताल है उससे हट के जाना, तो कहीं ना कहीं बड़े सवाल को भी इंगित कर रहा है। लेकिन अब पुलिस इस तरीके से पूछताछ करेगी और अतीक के पाकिस्तान के कनेक्शन की बातें सामने आई हैं, I S I से तार जुड़ने की बातें सामने आई हैं, तो पुलिस जब अतीक और ashraf से पूछताछ करेगी तो पुलिस के पास क्या तथ्य सामने आएंगे, क्या सबूत होंगे, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा और देखने वाली बात होगी। जब सत्रह तारीख को अतीक और ashraf को पुलिस से कोर्ट में पेश करेगी तो देखा जाएगा कि पुलिस ने दो सौ सवालों की जो लिस्ट बनाई है उसमें कितने जवाब उनको मिले हैं और कितने जवाबों के सवाल पुलिस को अभी और ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि पैंतालीस दिन बाद पुलिस की जो बड़ी कार्रवाई है वो देखने को मिली है। अब आने वाले दिनों में किस तरह की कार्रवाई होगी यह सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। जी नंदिनी।
जी पवन, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव अपने दो दिवसीय दौरे पर मध्य प्रदेश में हैं। इस दौरान सपा अध्यक्ष इंदौर में भीमराव अंबेडकर की जयंती के खास कार्यक्रम में शामिल हुए, जहां उन्होंने बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा और कहा कि भाजपा से संविधान को खतरा है। साथ ही सपा अध्यक्ष ने कहा कि देश की जनता अब बदलाव चाहती है। बता दें कि इंदौर से सटे महू में संविधान निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली है, जहां हर साल चौदह अप्रैल को बड़े ही धूमधाम से निर्माता बाबा साहब की जयंती मनाई जाती है। बता दें कि अखिलेश यादव जो है वो दो दिवसीय मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं। उन्होंने वहां पर जाकर बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। कहा है कि बीजेपी से संविधान को खतरा है और ये इस बार जो है यहाँ की जनता बदलाव चाहती है। इसको लेकर उन्होंने बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना भी साधा है और इस बार वो बाबा साहब की जयंती में शामिल हुए हैं। आपको बता दें कि चौदह अप्रैल को महू में है जो है बड़े ही धूमधाम से अंबेडकर जयंती मनाई जाती है। वहां पर आज दो दिवसीय दौरे पर राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव वहां पर पहुंचे हुए हैं। ज्यादा जानकारी के लिए इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता विवेक जुड़ेंगे। विवेक, देखिए समाजवादी पार्टी जो है दलितों को साधने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है।
देखिए, अखिलेश यादव जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके भी रह चुके हैं, वो मध्य प्रदेश के दो दिवसीय दौरे पर है। मैं आपको बता दूं, उसके पहले भी उन्होंने जन्माष्टमी के अवसर पर ग्वालियर का दौरा किया था और मध्य प्रदेश के दो दिवसीय दौरे पर वो सीधे तौर पे जो है वो विधानसभा जो चुनाव है इस साल होने वाले हैं दो सौ तीस सीटों पे, उस पे जो है वो जोर आजमाइश समाजवादी पार्टी कर रही है, क्योंकि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव में दस से ग्यारह महीने का समय शेष है और ये सभी राजनीतिक पार्टियां जानती हैं कि भारतीय जनता पार्टी को रोकने के लिए उसको जी तोड़ जो है वो जान लगानी है। इसके पहले जो मुख्य पार्टियां हैं मध्य प्रदेश में, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस इस विधानसभा चुनाव के के लिए पूरी तैयारी कर रही है। अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी भी इस विधानसभा चुनाव में उतर चुकी है। इसके बाद समाजवादी पार्टी भी इस विधानसभा चुनाव का रुख कर रही है, जिसकी वजह से ही अखिलेश यादव का यह दौरा है। और आज चौदह अप्रैल को बाबा साहब अम्बेडकर की जयंती पर वो उनके जन्म जन्मस्थली महू जाएंगे, वहां जो है श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे, श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। और सबसे बड़ी बात, जिस तरीके से लगातार जो है समाजवादी पार्टी इसके पहले काशीराम के प्रतिमा का अना, अनावरण रायबरेली में हुआ था, इसके बाद आज चौदह अप्रैल को बाबा साहब अम्बेडकर की जयंती पर महू पहुंचे हैं, तो कहीं ना कहीं वो दलितों को जो है वो साधने की कोशिश में इस लोकसभा चुनाव में जुटती हुई देखी जा सकती है। इसके पहले जब समाजवादी पार्टी ने पिछले विधानसभा चुनाव की अगर बात की जाए तो पचास सीटों पर समाजवादी पार्टी ने चुनाव लड़ा था और बिजावर की सीट छोड़ दिया जाए तो बाकी उनचास सीटों पर उसमें कुछ भी सफलता हासिल नहीं हुई थी। सिर्फ एक विधायक जो है वो बिजावर की सीट पर था। मैं आपको बता दूं कि पूर्व उप मुख्यमंत्री सुभाष यादव मध्य प्रदेश के और मुलायम सिंह यादव के काफी करीबी संबंध रहे थे। उस संबंध को अखिलेश यादव और अरुण यादव जो है वो साथ निभाते हुए देखे जा सकते हैं। अगर बात की जाए तो कुल दो सौ सीट दो सौ तीस सीटें जो है मध्य प्रदेश विधानसभा की हैं और ये तैयारी जो है समाजवादी पार्टी जो है कई सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए कही जा सकती है। अब देखना होगा कि मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी कितनी सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारती है। लेकिन मध्य प्रदेश के इस दौरे के बाद अखिलेश यादव के साथ साथ उनके रालोद के जो सुप्रीमो है वो भी उनके साथ इस दौरे पे है और समाजवादी पार्टी लगातार जो है वो दलितों को साधने की तैयारी कर चुकी है, क्योंकि जो दलित का कोर वोट है वो बसपा से छिटक कर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के पास भी पास आया था, जिसकी वजह से अगर बात की जाए तो यूपी विधानसभा चुनाव में दोबारा सरकार बनी थी, लोकसभा चुनाव में दोबारा सरकार बनी थी और भारतीय जनता पार्टी की लगातार ये नीति है, रणनीति है कि इस बार भी केंद्र में उसकी सरकार बने। लेकिन कहीं ना कहीं जो तीसरे मोर्चे की बात कही जा रही है, अखिलेश यादव लगातार तीसरे मोर्चे की गठन की बात कर रहे हैं और देश के सभी जो है वो क्षेत्रीय दल उनके सुप्रीमो से मिल रहे हैं, लगातार बातचीत कर रहे हैं और एक तीसरा मोर्चा देने के फिराक में भी देश के सभी क्षेत्रीय दल एक साथ हो सकते हैं। तो ये देखने वाली बात होगी है कि कितना जो है अखिलेश यादव अपने इस प्लानिंग में कामयाब होते हैं, क्योंकि वो दलित को वोटर को जो है वो साधने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बिना इनके वोटों के जो है लोकसभा का चुनाव अखिलेश यादव या फिर तमाम जो विपक्षी पार्टियां हैं उनके लिए आसान नहीं होने वाला है।
जी विवेक, लेकिन दलितों के प्रति जो प्यार समाजवादी पार्टी दिखा रही है वो बसपा को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। बसपा लेकिन लगातार इसको लेकर हल्ला बोल रही है।
जी बिल्कुल, बसपा सुप्रीमो मायावती ने इसके पहले भी कहा था कि जब रायबरेली में कांशीराम के प्रतिमा का अनावरण किया गया था और मंच से नारे भी लगाए गए थे, उसके बाद तमाम तरह की चीजें भी देखने को मिली थी। वहीं बसपा सुप्रीमो लगातार समाजवादी पार्टी के नेता पे, राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर हमलावर होती दिख जा सकती है और जो दलितों का प्रेम समाजवादी पार्टी जो है वो उमड़ा रही है, उस पर बसपा सुप्रीमो का साफ कहना है कि पहले समाजवादी पार्टी जो है वो अपने गिरेबान में जाकर देखी, क्योंकि जो आरक्षण में प्रमोशन का मामला था समाजवादी पार्टी ने उसका भी विरोध किया था और हर बार बसपा सुप्रीमो मायावती जो है वो हर बार समाजवादी पार्टियों को जो गेस्ट हाउस कांड है उसकी भी याद दिलाती रहे रही है। तो इस समय भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा हमलावर इस मुद्दे पर बहुजन समाजवादी पार्टी की लीडर, बड़ी नेता सुप्रीमो मायावती लगातार समाजवादी पार्टी पर हमलावर रही है कि नो हर हर बार ये आ, बताती रहती है कि आ, समाजवादी पार्टी अपने गिरिबान में झांक के देखे कि कितनों कितने दलितों के शोषण की बात हुई है। इसके पहले जब गेस्ट हाउस कांड की याद दिलाती है समाजवादी पार्टी के ऊपर ये ये भी आरोप लगा था कि किस प्रकार से प्रमोशन में आरक्षण का विरोध समाजवादी पार्टी ने किया था। और खैर इसके विपरीत अगर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी लगातार दलित वोट बैंक को साधने की कोशिश में जुटा हुआ है, क्योंकि एक बड़ा वोट बैंक है और बहुजन समाज पार्टी का कोर वोट रहा है, कोर वोट बैंक रहा है, जो समाज जो बहुजन समाज पार्टी से थोड़ा खिसक कर भारतीय जनता पार्टी के पाले में आ गया था। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश विधानसभा की बात की जाए या लोकसभा की बात की जाए, उनके खाते में अच्छा खासा वोट गया था, जिसके बाद लगातार दो बार केंद्र में सरकार बनी, उत्तर प्रदेश में दो बार सरकार बनी और दस से ग्यारह महीने लोकसभा चुनाव में शेष है। तो अखिलेश यादव लगातार तीसरे फ्रंट की भूमिका में एक सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं। तीसरे फ्रंट के पायदान की अगर बात की जाए तो वो नीतीश कुमार से भी मिले, वो के सी आर से भी मिलते हैं, वो स्टालिन से मिल मिलते हैं, टी एम सी सुप्रीमो से मिलने बंगाल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के लिए जो तीसरे फ्रंट की बात कह रहे कही जा रही है, अखिलेश यादव उसमें सक्रिय भूमिका निभाते हैं। और यही खास वजह है कि मध्य प्रदेश के दो दिवसीय दौरे पर है। मैं आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश के जो पूर्व उप मुख्यमंत्री थे सुभाष यादव, उनके और मुलायम सिंह यादव के काफी करीबी संबंध रहे थे और अब नई जो जनरेशन है इस संबंध को आगे बढ़ा रही है। पिछली विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने पचास सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारे थे, एक सीटों पर जीत हासिल हुई थी। अब समाजवादी पार्टी कहीं ना कहीं पचास से ज्यादा सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारने पर विचार कर रही है। कुल दो सौ तीस विधानसभा सीटें, ये देखने वाली बात होगी समाजवादी पार्टी कितने सीटों पर प्रत्याशी उतारती है। अखिलेश यादव लगातार मध्य प्रदेश का दौरा कर रहे हैं। इसके पहले जब जन्माष्टमी का अवसर था तो वो ग्वालियर गए थे। दो दिवसीय दौरे पर वो मध्य प्रदेश में है, उनके साथ रालोद के सुप्रीमो जयंत जयंत सिंह चौधरी भी हैं।
विवेक
तो कहीं ना कहीं देखा जा सकता है कि ये जो मध्य प्रदेश का दौरा है वो दो निशाने एक साथ भी लगा रहे हैं।
जी विवेक, देखिए आज के इस कार्यक्रम में अखिलेश यादव के साथ कहा जा रहा है कि भीम आर्मी के जो संस्थापक है चंद्रशेखर, वो भी आज मंच साझा करेंगे। वहीं रालोद के अध्यक्ष जयंत चौधरी भी मंच साझा कर रहे हैं। क्या कुछ संदेश जाना जा रहा है इसमें?
देखिए, जयंत चौधरी अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में गठबंधन में है और उन्होंने विधानसभा चुनाव एक साथ मिलकर लड़ा था। हमने देखा था किस प्रकार से उपचुनाव में भी रालोद और सपा का गठबंधन जो है एक साथ मिलकर लड़ा था और खतौली से जो है जीत भी रालोद के प्रत्याशी की हुई थी। इसके बाद अगर बात की जाए तो मध्य प्रदेश के जो दो दिवसीय दौरा दौरा है, रालोद के अध्यक्ष जयंत चौधरी और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव दो दिवसीय दौरे पर है और कहीं ना कहीं ये साफ तौर पर यह निशाना है और भारतीय जनता पार्टी पे मध्य प्रदेश पहुंचकर उन्होंने सीधे तौर पर हमला किया है कि भारतीय जनता पार्टी संविधान के खिलाफ काम कर रही है, लोकतंत्र के खिलाफ काम कर रही है। इसके पहले अगर बात की जाए तो atiqahmed के बेटे असद के एनकाउंटर पे भी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने साफ तौर पर निशाना साधा है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो इनकाउंटर की राजनीति करती है। और इस तरीके से देखा जाए तो मध्य प्रदेश में भी आज जो बाबा साहब अम्बेडकर की जयंती है, जो उनके जन्मस्थली महू पे वो जाके जयंती मना जयंती मनाएंगे, वहां के कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे, श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे, पुष्प अर्पित करेंगे बाबा साहब को। और उन्होंने साफ तौर पर यह निशाना मध्य प्रदेश पहुंचते ही ये भारतीय जनता पार्टी पर साधा है कि जिस लोकतंत्र को बाबा साहब ने जीवित रखा, जिस लोकतंत्र की नींव बाबा साहब ने रखी, जिस संविधान को बाबा साहब ने बनाया, उस संविधान को तोड़ रही है भारतीय जनता पार्टी और सिर्फ दिखावे की बात करती है भारतीय जनता पार्टी को बाबा साहब अम्बेडकर के आदर्शों पर चल रही है। तो कहीं ना कहीं अब देखने वाली बात है कि दलित कोर वोट के लिए भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी अब और समाजवादी पार्टी लगातार अपने प्रयास कर रहे हैं कि इन वोट बैंकों को अपनी तरफ जो है खींचा जाए, आने वाले लोकसभा चुनाव में इन वोटरों को, दलित वोटरों को अपनी तरफ किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा सीटें जो है वो हर पार्टी इन लोगों को साथ लेकर चल सके और ज्यादा से ज्यादा सीटें जो लोकसभा चुनाव में अपनी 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 पार्टी की तरफ से अर्जित भी कर सके।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका विवेक। इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।